Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ, बहुत मज़े में हूँ और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी 12th क्लास की Flamingo बुक का फोर्थ Chapter the rattrap की समरी एंड कुछ important question and answers. So let's begin. The Rattrap is a story about a rat trap seller who leads a very poor life as his earnings are very low. तो ये जो स्टोरी है रैट ट्रैप, ये किसकी स्टोरी है? एक रैट ट्रैप सेलर की स्टोरी है, यानी वो इंसान जो चूहे पकड़ने वाले जो मशीन, जो एक इंस्ट्रूमेंट होता है, यानी चूहादानी बनाने वाले इंसान, रैट ट्रैप सेलर की ये स्टोरी है। वो बहुत पुअर इंसान है, उसके पास बहुत लो अर्निंग्स है, यानी कि वो बहुत अच्छे से कमाता नहीं है। तो क्या करे, अब वो कमा नहीं पाएगा तो, तो वो क्या करता है, छोटी मोटी चोरियां करता है या फिर बेगिंग यानी भीख मांगने का काम करता है। तो रैट ट्रैप बनाने का, बेगिंग करने का और पेटी थीवरी यानी छोटी मोटी चोरियों करने करके वो अपना गुजारा करता है। He has to resort to thievery and begging to meet his needs. He is alone in this whole world and leads a miserable life. इस पूरी दुनिया में वो अकेला है, उसकी कोई फैमिली नहीं है, उसका कोई घर नहीं है, वो बहुत बुरी लाइफ जीता है और इधर उधर भटकता रहता है। So he starts knitting up various kinds of thoughts. One of these thoughts is of supposing the whole world as a big rat trap. तो एक दिन वो जब सड़क पे जा रहा था, बहुत थका हुआ था, बहुत टायर्ड था दिन भर की मेहनत के बाद, तो उसके दिमाग में कई सारे थॉट्स आ रहे थे, जिसमें से एक थॉट उसको ये आया कि ये जो पूरी दुनिया है ये एक रैट ट्रैप जैसी है, यानी ये जो रैट ट्रैप होता है, जो चूहादानी होती है, ये पूरा वर्ल्ड उसके जैसा है। जैसे कि माउस जो होता है वो क्या करता है, रैट ट्रैप के ऊपर जो चीज़ रखी रहती है या कोई मीट का पीस रखा रहता है एज अ बेट, तो वो क्या करता है माउस, जब वो देखता है कि कोई खाने की चीज़ पड़ी तो उस पर अट्रैक्ट हो जाता है, यानी उसे वो लेने की इच्छा हो जाती है। तो और जब वो जब जाता है तो क्या हो जाता है, वो जो हुक होता है रैट ट्रैप का वो उसके ऊपर आ जाता है और वो उस रैट ट्रैप में फंस जाता है। तो एग्जैक्टली यहाँ पर भी वही थॉट आ रहा है रैट ट्रैप सेलर के माइंड में कि ये जो पूरी दुनिया है ये एक रैट ट्रैप की तरह है और हम कौन है, हम उस माउस की तरह हैं जो इस दुनिया में जितनी भी कंफर्टेबल चीज़ें, अच्छी अच्छी गाड़ियाँ, अच्छा अच्छा खाना, अच्छा घर, जो सब अच्छी अच्छी चीज़ें, हम उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं। और जब हम इन सब चीज़ों के पीछे लग जाते हैं, इन सब चीज़ों को कमाने के पीछे हम एक मैड रश में आ जाते हैं, तो क्या होता है, हम इस रैट ट्रैप में फंस जाते हैं। रादर अपनी लाइफ एंजॉय करने के बजाय और पीसफुली अपनी लाइफ जीने के बजाय हम क्या करते हैं, हम इन बेट्स, ये जो चीज़ें हमें अट्रैक्ट कर रही हैं चीज़ें, उनको हम बेट्स बोलेंगे। तो इन, ये जो चारा हमें मिल रहा है उसके पीछे हम दौड़ने लगते हैं एंड फाइनली इस पूरे वर्ल्ड में हम ट्रैप हो जाते हैं, यानी ये जो रैट ट्रैप जैसा वर्ल्ड है उसमें हम फंस जाते हैं और इससे कभी निकल नहीं पाते।
His views are that the world offers us various types of baits in the form of comforts of life. तो ये दुनिया हमें क्या देती है? कंफर्टेबल लाइफ की चीज़ें हम हमें देती है और इस किस तरह देती है? एक बेट की तरह। जो चारा माउस को दिया जाता है rattrap पे रख के, उसी तरह हम भी वो माउस की तरह हैं जिससे ये चारा मिल रहा है in the form of comforts of life. This in turn return traps us into the rattrap of the world and leads us to various types of miseries. और इसका रिजल्ट क्या निकलता है कि हम इन चीज़ों से अट्रैक्ट होके अपनी लाइफ मिजरेबल कर देते हैं, यानी बर्बाद कर देते हैं, अपनी लाइफ के कंफर्ट्स को एंजॉय नहीं कर पाते, खुशियों को एंजॉय नहीं कर पाते। बस इन सब चीज़ों की, चीज़ों के अट्रैक्शन में हम लोग इतना डीपली चले जाते हैं कि अपनी लाइफ मिजरेबल बना देते हैं। Every night the peddler had to search for shelter as he has no home. तो ये जो पेडलर है, यानी जो ये rattrap सेलर है, ये हर रात को एक अपने लिए शेल्टर ढूंढना पड़ता है इसको, क्योंकि इसका कोई घर नहीं है, इधर उधर भटकता रहता है। One evening he was offered shelter by an old crofter. तो एक बार ये शाम को एक ग्रे कलर के कॉटेज के पास जाता है। इसने जब नॉक किया तो अंदर एक ओल्ड क्रॉफ्टर निकलता है। ओल्ड क्रॉफ्टर का मतलब एक ओल्ड फार्मर, बहुत बूढ़ा फार्मर निकलता है और, और उसने इसको शेल्टर दिया, अपने घर में वेलकम किया। The next morning he sold the crofter's money which he had earned by selling the cow's milk. तो जो क्रॉफ्टर होता है इसको अपने घर में वेलकम करता है, इसको इतना अच्छा खाना बना के देता है, इसके साथ कार्ड्स वाला गेम खेलता है और इसके साथ अपने काफ़ी सारे सीक्रेट्स शेयर करता है। तो उसने अपने साथ ये सीक्रेट शेयर किया कि जब ये पुराने ज़माने में काफ़ी यंग हुआ करता था तब ये रैमजो आयरन वर्क्स में काम करता था एज अ फार्मर, बट अब ये बूढ़ा हो गया तो क्या करता है, इसके पास एक काव है, ये इस काव को जाके इस काव का मिल्क निकालता है और मिल्क को जाके कहाँ सेल करता है, उस फैक्ट्री में जहाँ पर क्या होता है, उस मिल्क से क्रीम और चीज़ बनाई जाती है। और फिर ये वो पैसे भी दिखाता है जो इसको काव का मिल्क बेच के मिले होते हैं। और कितने पैसे मिले होते हैं इसको पिछले महीने, thirty kronors. Kronors is the currency of Sweden. Okay, तो ये इस rattrap सेलर को, स्ट्रेंजर को, जिसको एक दिन के लिए इसने शेल्टर दिया है, ओल्ड क्रॉफ्टर अपने बिजनेस रिलेटेड सीक्रेट्स भी इसको बता देता है। To safeguard himself, the peddler chose the path through the forest, but soon found himself trapped in the forest and he wasn't able to find the way out of the dense forest. अब ये जो पैसे दिखाए ओल्ड क्रॉफ्टर ने किसको, rattrap सेलर को, तो इसने वो rattrap सेलर के जो पैसे थे चुपचाप एक सुबह को चुरा लिए और इसने सोचा कि मैं यहाँ से अब चले जाता हूँ, तो वो यहाँ से चुपचाप चला गया। उसने सोचा मैं हाईवे के रास्ते से जाऊँगा तो क्या होगा, हो सकता है पुलिस पकड़ ले से। तो उसने कौन सा रास्ता अपनाया, फॉरेस्ट यानी जंगल का रास्ता। और हुआ क्या, वो उस डेंस फॉरेस्ट, इस घने जंगल के जो कंफ्यूजिंग रास्ते से उसमें उन रास्तों में फंस गया।
तो उसके पास अगेन वो दिमाग में वो थॉट आने लगा अपना कि ये जो वर्ल्ड एक रैट ट्रैप की तरह है। तो उससे ये लगने लगा कि मतलब मैं भी इस रैट ट्रैप में फंस गया, मैं भी अट्रैक्ट हो गया उस उन पैसों से, और फिर अपनी जान बचाने के लिए मैंने फॉरेस्ट का रास्ता अपनाया। तो क्या हुआ, मैं इस घने जंगल, इस रैट ट्रैप जैसे फॉरेस्ट में फंस गया हूँ और अब निकल भी नहीं पा रहा हूँ क्योंकि कोई रास्ता उसे नहीं मिल रहा। Later on he finds a way to a forge and takes shelter there. Something unusual happens. The iron master mistakes him as an old friend and invites him to the house. फिर क्या होता है, वो जंगल में जब गुम जाता है, बहुत टायर्ड हो जाता है, तो वहीं ज़मीन पे लेट जाता है क्योंकि वो बहुत होपलेस और सैड हो गया, यानी उसमें उसने उम्मीद छोड़ दी कि मुझे अब यहाँ से जंगल से बाहर निकलने का रास्ता मिलेगा। सडनली उसको एक आवाज़ आती है और वो कैसी आवाज़ होती है, थम्पिंग की, यानी हैमर से लोहे को पीटने की, बीट करने की जो आवाज़ होती है वो आ रही थी। वो एकदम से खड़ा हो गया और एक्साइटेड हो गया। उसे लगा कि मतलब पास ही में कोई आयरन मिल है, और वो कौन सी आयरन मिल थी, रैमजो आयरन मिल थी। जब वो वहाँ गया तो उसे वहाँ पर शेल्टर मिला और वहाँ पर कौन था, वहाँ पे एक बहुत अनयूजुअल चीज़ हुई, यानी बहुत अजीब चीज़ हुई। जो ओनर था पूरी आयरन मिल का, जो था आयरन मास्टर, वो आया एक अपना, वो अप, वो एक, वो नॉर्मल सुपरवाइज करने, चेक करने आया अपनी फैक्ट्री में कि सब काम ठीक तरीके से तो हो रहा है कि नहीं। जब आया तो उन्होंने सबसे पहले किसको देखा, इस रैट ट्रैप सेलर को देखा जो कि फर्नेस, आग की जो भट्टी होती है उसके सामने सो रहा था। उन्होंने चेक किया कौन है, तो वो कंफ्यूज हो गए, कौन, आयरन मास्टर। उन्हें लगा कि ये जो रैट ट्रैप सेलर है ये कोई उनका कोई पुराना फ्रेंड है, कैप्टन वॉन स्टेल उनका फ्रेंड हुए करते थे, जो एग्जैक्टली इस रैट ट्रैप सेलर जैसे दिख रहे थे। तो आयरन मास्टर क्या हुए, वो कंफ्यूज हो गए और वो क्या समझने लगे उनको अपने पुराने फ्रेंड की तरह। और फिर क्या हुआ, उन्होंने इस रैट ट्रैप सेलर से कहा कि अरे तुम तो वो मेरे पुराने फ्रेंड हो कैप्टन वॉन स्टेल, तुम यहाँ क्या कर रहे हो और तुमने अपनी ये क्या हालत बना के रखी है, इतने फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं। तो ये जो रैट ट्रैप सेलर है उसने सच नहीं बताया कि आप गलत समझ रहे हो, मैं आपका फ्रेंड नहीं हूँ, मैं तो एक रैट ट्रैप सेलर हूँ, छोटी मोटी चोरियाँ करता हूँ, भीख माँगता हूँ। लेकिन उसने ये बात नहीं बताई आयरन मास्टर को और उसने बोल दिया हाँ मेरी लाइफ में बहुत हार्ड टाइम्स चल रहे हैं, डाउन हिल चल रहा है, यानी मेरा बुरा समय चल रहा है, इसलिए मैं ऐसे फटे पुराने कपड़े पहना हुआ हूँ। तो जो आयरन मास्टर है, क्योंकि वो उसको लग रहा था कि ये मेरा कोई पुराना फ्रेंड है, उस, उन्होंने उसको इन्वाइट किया उसके घर आने के लिए, जो कि बहुत बड़ा शानदार मैंशन था। The poor peddler rejects the offer due to the fear of being caught. Soon he is invited by the iron master's daughter. तो आयरन मास्टर ने बहुत उसको रिक्वेस्ट करी, बहुत कन्विंस करने की कोशिश करी कि तुम हमारे साथ हमारे घर चलो। तो जो पेडलर है, जो रैट ट्रैप सेलर है, उसने मना कर दिया कि नहीं मुझे नहीं चलना, क्योंकि उसे डर था कि कहीं मैं पकड़ा ना जाऊँ क्योंकि मैंने चोरी करी। और ऑलरेडी ये कौन है आयरन मास्टर, ये अपने पुराने ज़माने में कोई सोल्जर रह चुके हैं। तो मतलब ये तो समझो शेर के मुंह में हाथ डालने वाली बात हो गई थी कि चोरी करी और फिर सोल्जर के घर चले गए।
तो उसने मना कर दिया। आयरन मास्टर अपने घर गए और उन्होंने अपनी बेटी एडला को भेजा कि तुम जाके मना कर आओ और उन्हें अपने घर लेके आओ क्योंकि तुम में कन्विंस करने की पावर अच्छी है। तो डॉटर आई उनकी आयरन मास्टर की और इस rattrap सेलर को जिसको वो कैप्टन समझ रही थी उसको अपने घर आने के लिए इनवाइट किया। The next morning he somehow stopped by the ironmaster's daughter for Christmas Eve and even after being caught that he was a peddler and not a captain's tail. फिर फाइनली क्योंकि डॉटर आई उनको मनाने, वो मान गए कि ठीक है चलो मैं आपके घर जाता हूँ। जब वो घर गए तो जो सर्वेंट था उन्होंने उसको अच्छे से नहलाया, उसकी बियर्ड बनाई, उसको नए कपड़े दिए पहनने के लिए और उसको अच्छे से क्लीन किया, उसका हेयर कट किया। तो वो इंसान बिल्कुल कैसे लगने लगा rattrap सेलर, बिल्कुल क्लीन एक फ्रेश इंसान लगने लगा और बिल्कुल डर्टी नहीं था अब वो। जैसे ही वो ब्रेकफास्ट करने के लिए आया, आयरन मास्टर समझ गए कि ये तो कैप्टन वॉन्स्टेल नहीं है, मतलब मैंने कंफ्यूजन में इसको वो अपना फ्रेंड समझ लिया। तो आयरन मास्टर बहुत गुस्सा हुए और उन्होंने क्या बोला कि पहले तो हमने तुम्हें इनवाइट किया था कि हमारे घर चलो, क्रिसमस पे हमारे साथ दिन को एंजॉय करो, लेकिन तुमने हमारे साथ धोखा किया, तुमने नहीं बताया हमें सच कि तुम हमारे वो पुराने फ्रेंड नहीं हो, तुमने हमें धोखा दिया और अब तुम यहाँ से चले जाओ, नहीं तो मैं पुलिस को बुलाऊंगा। The next day after Christmas when the ironmaster and his daughter visit the church, तो उसने, तो उसने क्या बोला कि तुम यहाँ से चले जाओ। अब क्या होता है, जो आयरन मास्टर की डॉटर होती है वो समहाउ इसको रोक लेती है कि तुम मत जाओ। वो अपने फादर को कन्विंस करती है और वो कहती है कि मैं मानती हूँ कि इससे गलती हुई है, लेकिन ये इंसान वो है जिसको हमने इतना रिस्पेक्ट दिया, हमने उसको बोला कि अपने घर, हमारे घर आओ, क्रिसमस का दिन एंजॉय करो, तो हम अब इसको भगाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। ऑल्सो इस पूरे घर में कोई नहीं रहता, सिर्फ आप रहते हैं और मैं रहती हूँ, यानी आयरन मास्टर और सिर्फ उनकी डॉटर रहती थी। हर साल हम अकेले क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं, तो क्यों ना इसको एक दिन यहाँ पे हम रहने देते। पूरे साल भर इसको कोई अपने घर welcome नहीं करता, ये इधर उधर भटकता है, इस बेचारे को भी एक दिन अच्छे से स्पेंड करने को मिल जाएगा। तो कैप्टन जो, तो जो आयरन मास्टर थे, जो पहले बहुत गुस्सा थे और पुलिस को, शेरिफ को बुलाने की, अ, जिद में थे, अब वो शांत हो गए क्योंकि अब वो अपनी ब-, बेटी जो है डॉटर की बात को टाल नहीं पाए। फिर अगले दिन क्या हुआ, अगले दिन फाइनली क्रिसमस का दिन था। The next day after Christmas when the ironmaster and his daughter visit the church, they come to know that the man is a thief who had stolen money from the old crofter. तो अब अगले दिन क्या हो गया, अगले दिन क्रिसमस का दिन था। अभी तक सुबह को ये सोए जा रहा था, ये सोया हुआ था, कौन, rattrap सेलर। तो आयरन मास्टर और उसकी डॉटर ने सोचा कि हमारा गेस्ट अब सो रहा है, इसको डिस्टर्ब नहीं करते, और वो लोग चर्च चले गए अपने क्रिसमस की प्रेयर करने के लिए। जब वो वहां जाते हैं तो उन्हें पता चलता है किसी के थ्रू कि एक पुराना ओल्ड क्रॉफ्टर, एक पुराना ओल्ड फार्मर था जो कि रैम्स जो, अ, आयरन वर्क्स में काम किया करता था, उसके घर चोरी हो गई और उसके घर एक rattrap सेलर ने थर्टी क्रोनर्स जो थे वो चुरा लिए हैं।
The ironmaster and his daughter regret for sheltering a thief and wonder at what all things he would have stolen by that time. और जैसे ही चर्च में आयरन मास्टर और उनकी डॉटर ये बात सुनते हैं, वो बहुत शॉक हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि हमने मतलब एक चोर को अपने घर जगह दे दी रहने के लिए, और उनकी डॉटर बहुत सैड हो गई, बहुत डिसअपॉइंट हो गई कि मैंने अपने फादर को इतना कन्विंस किया, इतना मनाया इस स्ट्रेंजर rattrap सेलर को अपने घर रुकने के लिए, और उसने वो तो एक चोर निकला। तो वो लोग बहुत डिसअपॉइंट हुए और उसके फादर सोचने लगे कि जब तक हम घर पहुंचेंगे चर्च से, हमारे घर पूरी चोरी हो चुकी होगी, कुछ भी नहीं बचा होगा। Here comes a twist as instead of stealing, the peddler gifts the ironmaster daughters a rattrap. She finds a letter of thanks and the stolen money inside the rattrap. तो वो लोग जल्दी से अपने घर पहुंचे और जैसे ही वो पहुंचे उन्होंने अपने सर्वेंट से पूछा कि कहीं वो चला तो नहीं गया rattrap सेलर और अपने साथ अपना कुछ सामान ले गया क्या? तो जो सर्वेंट जो वैलेट होता है वो बताता है कि नहीं, वो तो चला गया और अपने साथ कुछ नहीं ले गया, इंस्टेड एक पैकेज, एक गिफ्ट रख के गया है मिस एडला विल, विल मैनसन के लिए, यानी कि आयरन मास्टर की डॉटर के लिए। तो आयरन मास्टर की डॉटर ने जब वो खोला तो उसको उसमें क्या मिला, एक rattrap मिला जिसमें वो थर्टी क्रोनर नोट्स रखे हुए थे जो उसने क्रॉफ्टर के चुराए हुए थे, और साथ में एक लेटर मिला, एक नोट मिला जिसमें उसने क्या लिखा था, उसमें उसने thanks लिखा था कि thank you so much, तुमने मुझे इतनी रिस्पेक्ट दी, तुमने मुझे इतना, अ, मेरे, मे, मतलब मुझे इतना अच्छा welcome किया कि आज मैं ये सब चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ। The peddler thanks Adela for her kindness and requests her to return the stolen money to the crofter. तो पेडलर ने उस नोट में लिखा था कि thank you, तुमने इतना अच्छा मुझ-, मेरे साथ बिहेव किया और ये जो थर्टी क्रोनर नोट्स हैं तुम ये वापस लौटा देना उस ओल्ड क्रॉफ्टर को जो सड़क के किनारे रोड साइड में रहता है। This story gives us a message that goodness in a human being can be awakened at any time with your own good deeds. तो ये जो स्टोरी है हमें ये सीख देती है कि एक ऐसा इंसान जिसको दुनिया ने कभी एक्सेप्ट नहीं किया, हमेशा धक्के मार के निकाला, उसको किसने एक्सेप्ट किया? उसको एडला विलमैनसन यानी आयरन मास्टर के डॉटर ने एक्सेप्ट किया, उसके साथ बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया, उसको अच्छा खाना खिलाया, उसको क्रिसमस के दिन अपने घर welcome किया और अपने फादर से कन्विंस भी किया कि ठीक है, मानते हैं इसने इसकी गलती है, लेकिन इसको फिर भी हम क्रिसमस पर रुकने देते हैं। तो क्योंकि एक इंसान जिसको कोई एक्सेप्ट नहीं करता, बुरी तरीके से उसको ट्रीट करता है, सडनली जब उसको लाइफ में एक्सेप्टेंस, लव एंड एप्रिसिएशन मिलती है तो एक बुरा इंसान भी अपनी बुरे काम छोड़ के अच्छा इंसान बन सकता है और अच्छे इंसान में कन्वर्ट हो सकता है। तो ये स्टोरी हमें वही मैसेज देती है कि जो क्रॉफ्टर, जो, अ, rattrap सेलर था वो एक ओल्ड मैन, वो क्या था, बुरा इंसान था, चोरियां करता था और उसने क्रॉफ्टर के थर्टी क्रोनर्स नोट्स भी चुरा लिए थे, लेकिन क्योंकि आयरन मास्टर की डॉटर ने उसको welcome किया, बहुत अच्छे से ट्रीट किया, वो एज अ पर्सन चेंज हो गया और अपने चुराए हुए पैसे दे गया वापस कि तुम क्रॉफ्टर को वापस लौटा देना। Okay, So this was all about the summary. Now let's begin with the important comprehension question and answers. Question number 1. What are the instances in the story that show that the character of the Iron Master is different from that of his daughter in many ways? हमें चैप्टर में कुछ ऐसे इंस्टेंसेस बताने, कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ एग्जाम्पल्स बतानी जिससे हमें ये पता चलता है कि जो आयरन मास्टर थे वो कम्प्लीटली डिफरेंट पर्सन थे अपनी डॉटर एडला से। कैसे पता चलता है, आइए देखते हैं। The characters of both Iron Master and his daughter were totally different from each other. तो आयरन मास्टर अपनी डॉटर से कम्प्लीटली डिफरेंट था, अलग था। The Iron Master was a proud man. Iron Master क्या था, बहुत ही प्राउड मैन था। वो हमेशा हर चीज़ में बहुत प्राउड फील करता था। When he saw the peddler, he mistook him as an old regimental comrade and tried to help him out as a sense of pride. तो जैसे ही उसने अपनी, अ, फैक्ट्री में इस rattrap सेलर को देखा, उसने कंफ्यूज होके उसको अपना पुराना कैप्टन समझ लिया और उसे बहुत खुशी हुई कि चलो ठीक है, मैं इसको घर लेके आया इसके हार्ड टाइम्स में, मुश्किल समय में, और इसको मैंने अपने घर पे welcome किया। तो प्राउड मैन का मतलब ये था कि वो बहुत गर्व महसूस कर रहा था कि चलो मैंने अपने पुराने आर्मी के फ्रेंड को आइडेंटिफाई किया और उसकी मुस-, मुश्किल समय में उसे अपने घर लाके उसकी मैंने हेल्प करी। When he realized that he had been mistaken, he called the peddler to be dishonest and also warned him, uh, warned him to call the sheriff. तो जब उसे बाद में पता चला आयरन मास्टर को कि उसने रेड rattrap सेलर ने उन्हें, उन्हें उसको धोखा दिया है, वो एक्चुअली में एक rattrap सेलर है और उसका वो पुराना कैप्टन फ्रेंड नहीं है, तो उसका बिहेवियर बिल्कुल चेंज हो गया उसकी तरफ। उसने उसे बहुत चलाया, उसे झूठा कहा, डिसऑनेस्ट कहा, ऑल्सो शेरिफ यानी पुलिस को व-, बुलाने की भी धमकी दी। तो यानी उसका बिल्कुल बिहेवियर चेंज हो गया, किसके लिए? rattrap सेलर के लिए। Not only this, he worried about his silver spoons when he comes to know that the peddler was a thief. Also, जब चर्च में उसे पता चला कि जो इंसान उनके घर पे रहा हुआ है वो एक rattrap सेलर है और एक बहुत बड़ा चोर भी है, तो उसको बहुत टेंशन होने लगी कि हमारे घर पे जितने भी सिल्वर चांदी के चम्मच हैं वो सब भी वो चुरा के ले गया होगा। On the other hand, the Iron Master's daughter was a kind lady. अब उसके ऑपोजिट जो आयरन मास्टर की डॉटर है वो बहुत काइंड थी, यानी लोगों से बहुत अच्छे से ट्रीट करती थी। Who really wanted to help the peddler, और वो एक्चुअली चाहती थी कि वो पेडलर की हेल्प करे। इनफैक्ट जब उसे पता भी चल गया कि ये हमारा वो पुराना कैप्टन फ्रेंड नहीं है, ये एक rattrap सेलर है, उसने फिर भी उसकी मदद करी और जो उसने प्रॉमिस किया था कि आप क्रिसमस का डे हमारे साथ स्पेंड करना, उसकी सच्चाई जानने के बावजूद भी उसने वो अपना प्रॉमिस रखा और क्रिसमस का डे पे उसको एंजॉय कराया।
She treated him with respect and it was her kind nature which changed the peddler and made him a good person. ये सब जानने के बावजूद भी, उसकी सच्चाई जानने के बावजूद भी, उन्होंने पेडलर यानी rattrap सेलर को उसकी डॉटर ने बहुत रिस्पेक्ट दी और अपना अप, उसके काइंड नेचर, उसके जो उसने इतना अच्छा बिहेवियर किया rattrap सेलर्स के साथ, इसी बिहेवियर, इसी अच्छे बिहेवियर की वजह से जो rattrap सेलर था वो एक अच्छे इंसान में कन्वर्ट हो गया। उसने चुराए हुए पैसे वापस कर दिए, किसको? डॉटर को ऑफ आयरन मास्टर की, और कहा कि ओल्ड क्रॉफ्टर को उसके पैसे लौटा दे। So this was the difference between the iron master and his daughter. Question number 2, what made the peddler finally change his ways? जो पेडलर था, जो rattrap सेलर था, ऐसा क्या हुआ उसके साथ जो उसने फाइनली डिसाइड कर दिया कि मैं चेंज हो जाऊंगा? एंड चेंज his ways का मतलब कि मैं जो इंसान हूँ, जो गलत काम कर रहा हूँ, वो अपने आप में अपने चेंज लाऊंगा। तो Adela Vilmanson kindness reform the peddler. जो एडला विलमैनसन थी, जो आयरन मास्टर की डॉटर थी, उसकी काइंडनेस, उसके अच्छे बिहेवियर की वजह से जो, अ, rattrap सेलर था वो रिफॉर्म हो गया, यानी कि अच्छे इंसान में चेंज हो गया। Her kindness, compassion and generosity killed the thief in him, in him. तो एडला विलमैनसन की जो काइंडनेस थी, कंपैशन यानी कि जो फ्रेंडली बिहेवियर था, और जनरोसिटी यानी कि जो हम्बल थी, वो इतनी पोलाइट थी rattrap सेलर से, उसने rattrap सेलर के अंदर जो एक चोर रहता था उसको किल कर दिया। He gifted her a rat trap, और उसने उस, उनकी डॉटर को क्या गिफ्ट किया? एक rattrap गिफ्ट किया। Also he return the three, uh, three ten kroner notes that he had stolen from the crofter's house. Also जो थ्री टेन क्रोनर के नोट्स यानी थर्टी क्रोनर के जो नोट्स थे वो भी वो लौटा के गया उसकी डॉटर को और कहा कि मैंने जो क्रॉफ्टर के हाउस से चुराए थे वापस उन्हें वहां पे भिजवा देना। He requested her to return the money to the old crofter. He wrote a letter to her thanking her for treating him well, just like she would have treated the real captain. Also, जब उसने rat trap seller, rat trap gift किया उनकी डॉटर को, तो साथ में एक नोट भी लिख के दिया जिसमें उन्होंने उसको thanks बोला। rattrap सेलर ने उसकी डॉटर को thanks बोला कि तुमने मेरे साथ इतना अच्छे से बिहेव किया, मुझे इतना वेल ट्रीट किया और एग्जैक्टली वैसे ट्रीट किया मुझे जैसे कि मैं सच में ही कोई कैप्टन हूँ। तो इसी वजह से एडला के बिहेवियर की वजह से rattrap सेलर इंसान जो था वो चेंज हो गया एक गुड पर्सन में। Question number 3, how does the metaphor of the rattrap serve to highlight the human predicament? Predicament का मतलब अ डिफिकल्ट सिचुएशन। जो हमारे चैप्टर का टाइटल है the rattrap, वो क्या है? एक मेटाफर है। मेटाफर मतलब एक दो ऐसी बातें एक साथ लिखी गई जो कि क्या है, कॉन्ट्रास्टिंग है। तो रैट ट्रैप सेलर एक मेटाफर कैसे हुआ, यानी कि वो रैट ट्रैप बेचता था और उसे ये भी लगता था कि ये जो दुनिया एक रैट ट्रैप है, हम इसमें फंस भी जाएंगे। तो जो उसका बिजनेस था वो बेसिकली उसके अपोज करता था। तो ये जो मेटाफर है रैट ट्रैप, ये कैसे हाईलाइट करता है, कैसे बताता है चैप्टर में ह्यूमन प्रेडिकेमेंट के बारे में, यानी एक किसी इंसान की डिफिकल्ट सिचुएशन के बारे में। So the answer is the world tempts the human beings by various good things such as luxuries and joy, food, shelter, clothing, warmth, etcetera. तो ये जो वर्ल्ड है, ये जो दुनिया है, इसमें बहुत सारे कंफर्टेबल थिंग्स हैं, जैसे कि लग्जरी गाड़ियाँ, लग्जरी खाना, फूड, अच्छा खाना, अच्छा शेल्टर, अच्छे कपड़े, वार्मथ यानी सर्दी के टाइम पे जो हीट मिलती है हीटर के थ्रू या किसी के भी थ्रू, जो warmth and comfort of life मिलते हैं, ये एक, एक बेट की तरह ट्रीट करते हैं हम ह्यूमंस को, और हम क्या हो जाते हैं, इससे अट्रैक्ट हो जाते हैं। They are just like a bait which is planted to trap someone in the rat trap of the world. तो ये सब ये सब चीज़ें क्या है, एक बेट की तरह एक्ट करती है, यानी वो चारा जो एक माउस को दिया जाता है ताकि वो रैट ट्रैप में अट्रैक्ट होके फंस जाए। तो हम इंसान भी इसी रैट ट्रैप जो कि वर्ल्ड जो कि रैट ट्रैप जैसे उसमें ये कंफर्टेबल चीज़ों को देख के इसके पीछे दौड़ने लगते हैं, इससे अट्रैक्ट हो जाते हैं, अल्टीमेटली हम फंस जाते हैं। In the story the peddler was attracted to the thirty kroners of the crofter which he stole from him. और इस स्टोरी में जो पेडलर है, जो रैट ट्रैप सेलर है, वो किससे अट्रैक्ट हो जाता है? ओल्ड क्रॉफ्टर के, ओल्ड फार्मर के थर्टी क्रोनर नोट्स देख के वो उन पे पैसों पे अट्रैक्ट हो जाता है और वो चुरा भी लेता है। He found himself trapped in a forest as he planned to hide himself by walking through the woods. तो उसने क्या किया, उसने वो अट्रैक्ट हो गया पैसों से और पैसों को उसने चुरा लिया। फिर उसने सोचा कोई मुझे पकड़ ना ले, तो उसने हाईवे का रास्ता छोड़कर फॉरेस्ट, जंगल का रास्ता अपनाया। और फिर वो क्या होता है, इस घने जंगल, डेंस फॉरेस्ट में वो रास्ता भूल जाता है और गुम हो जाता है। तो बेसिकली वो इस ट्रैप में फंसा और अपने आप को ट्रबल में, मुश्किल में पाया उसने। When he got trapped, he thought that this was a punishment for his sin of getting attracted by the money. और जब वो फंस गया फॉरेस्ट में तो उसने सोचा कि ये इसके लिए एक सज़ा है, एक पनिशमेंट है। क्यों? क्योंकि उसने गलत काम किया, बुरा काम किया, पैसे चुराए और वो अट्रैक्ट हुआ था पैसों से। यानी इस वर्ल्ड में जो रैट ट्रैप है, जो रैट ट्रैप जैसा ये वर्ल्ड है, वो इसके, अ, पैसों, जो पैसे एज अ बेट यहाँ पे एक्ट कर रहे हैं, उससे अट्रैक्ट हो गया और वो फंस गया और इस डिफिकल्ट सिचुएशन में आ गया और फॉरेस्ट से बाहर नहीं निकल पा रहा है। So children, with this we come to an end of this session. I hope आपको summary and question answers अच्छे से समझ में आए होंगे और आपको अगर मेरी वीडियोस देखनी है तो आप इजीली यूट्यूब पर भी जाके देख सकते हैं। अगर आपको यूट्यूब पे मेरी वीडियोस नहीं मिलती हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ गूगल पे जाना है और हमारी वेबसाइट का नाम magnet brains dot com टाइप करना है। जैसे ही आप टाइप करेंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ पे सारी क्लासेस मेंशन है, class 12th, 11th, 10th, 9th and so on. For example आपको क्लास 11th English का इंग्लिश क्लास 11th में, में के इंग्लिश के वीडियोस देखने, तो आप क्लास 11th पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने वो सारी टीचर्स की लिस्ट आ जाएगी जो क्लास 11th के डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं। और इंग्लिश जैसे मैं पढ़ाती हूँ तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने वो सारी लिस्ट ऑफ चैप्टर्स और उनके एक्सप्लेनेशन के वीडियोस आ जाएंगे जो मैंने पढ़ाए हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको hornbill book chapter 1 the portrait of a lady का इंट्रोडक्शन देखना है तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने मेरा वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो चिल्ड्रन, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे अगर यूट्यूब पे आपको हमारा वीडियो नहीं मिलता है तो आप वेबसाइट से डायरेक्टली इजीली जाके अपने वीडियोस देख सकते हो और अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर सकते हैं। सो चिल्ड्रन, मैं आगे और भी चैप्टर्स आपके लिए लेकर आऊंगी। तब तक के लिए you are suppose to stay tuned. तब तक के लिए bye bye and take care.